हेलो स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में वाकाटक गुप्त संबंधों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियोज़ में हमने गुप्तों से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की थी और जैसे भी, जैसे कि गुप्तों के जो प्रमुख शासक हैं उनका कालक्रम भी हमने देख लिया और गुप्तकालीन जो स्थापत्य कला है, चित्रकला है, गुहा स्थापत्य कला है, इन चीज़ों के बारे में हमने जानकारी अच्छे से प्राप्त की थी। तो आप प्ले लिस्ट में जाके और गुप्त काल के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं वाकाटक गुप्त संबंध कैसे थे। जिस समय उत्तरी भारत में गुप्तवंश सार्वभौम स्थिति प्राप्त करने में लगा हुआ था, उसी समय दक्षिणापथ की राजनीति में एक प्रबल शक्ति के रूप में वाकाटक वंश का उदय हुआ। वाकाटकों की गणना दक्षिणापथ की सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं सबल शक्ति के रूप में की जाती थी। वाकाटकों एवं गुप्तों के सम्मिलित शक्ति के कारण ही शकों का विनाश संभव हो पाया था। ठीक है, तो वाकाटक और गुप्त दोनों ने मिलकर शकों को पराजित किया था। गुप्त एवं वाकाटक संबंधों के बारे में अलग अलग विद्वानों के अलग अलग मत थे, जिनका विवरण निम्नानुसार है। देखिएगा, गुप्तों एवं वाकाटकों के बीच शत्रुतापूर्ण संबंध थे। पहले ये मत देख लेते हैं हम। वाकाटकों तथा गुप्तों के प्रारंभिक संबंधों के विषय में विद्वानों में मतभेद है। इतिहासकार एस.के.आयंगर तथा के.पी.जायसवाल की धारणा है कि दोनों राजवंशों के प्रारंभिक संबंध शत्रुतापूर्ण थे। गुप्त शासक समुद्रगुप्त ने वाकाटकों के निकट संबंधी पद्मावती के भारशिवनाग शासक नागसेन का उन्मूलन किया था। मध्य भारत के कई भागों में वाकाटकों के सामंत शासन कर रहे थे, जिनका समुद्रगुप्त ने विनाश कर डाला था। ऐसी स्थिति में वाकाटकों का शांत बैठे रहना संभव नहीं था तथा उन्होंने गुप्तों के विरुद्ध अवश्य ही अस्त्र ग्रहण किया होगा। प्रवरसेन प्रथम, जो 275 से 335 ईस्वी तक थे, के काल में वाकाटक सार्वभौम स्थिति में थे। यही कारण है कि उसने सम्राट की उपाधि ग्रहण की थी। किंतु प्रवरसेन का पुत्र तथा उत्तराधिकारी रुद्रसेन प्रथम सार्वभौम स्थिति से घटकर सामंत स्थिति को प्राप्त हुआ, जैसा कि उसकी महाराज उपाधि से सूचित होता है। गुप्तों के इतिहास के संदर्भ में हम ये पाते हैं कि इसी समय चंद्रगुप्त प्रथम ने सामंत स्थिति से ऊपर उठकर सार्वभौम स्थिति को प्राप्त किया तथा महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। चंद्रगुप्त ने वाकाटकों को परास्त किया तथा अपनी राजनीतिक स्थिति को मजबूत किया। जायसवाल कौमुदी महोत्सव के आधार पर यह सिद्ध करने का प्रयास करते हैं कि वस्तुतः वाकाटकों की शक्ति को समुद्रगुप्त ने आघात पहुंचाया, जिससे वे सामंत स्थिति को प्राप्त हुए।
समुद्रगुप्त के पूर्व तो वाकाटकों ने ही गुप्तों को अपने नियंत्रण में रखा था। प्रवरसेन ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण कर चंडसेन का उन्मूलन कर दिया। चंडसेन के पुत्र तथा उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त ने गुप्त शक्ति का पुनरुद्धार किया। समुद्रगुप्त द्वारा उन्मूलित वाकाटक नरेश रुद्रसेन था, जिसे प्रयाग प्रशस्ति में रुद्र रुद्र सॉरी। समुद्रगुप्त द्वारा उन्मूलित वाकाटक नरेश रुद्रसेन था, जिसे प्रयाग प्रशस्ति में रुद्रदेव कहा गया है। वह कौशांबी में राज्य कर रहा था। वहीं पर युद्ध में समुद्रगुप्त ने उनका विनाश किया था। जायसवाल की धारणा है कि इसके पूर्व समुद्रगुप्त भी वाकाटकों का सामंत था। यही कारण है कि समुद्रगुप्त ने व्याघ्रहनन का समीकरण वाकाटक नरेश पृथ्वीषेण के सामंत व्याघ्रदेव के साथ करते हैं तथा इस आधार पर यह प्रतिपादित करते हैं कि चूँकि समुद्रगुप्त ने वाकाटकों के सामंत को पराजित किया था, अतः दोनों राजवंशों के बीच अवश्य ही युद्ध छिड़ा होगा। इस प्रकार आयंगर, जायसवाल, फ्लीट तथा सरकार ने विभिन्न तर्कों द्वारा सिद्ध करने का प्रयास किया है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के पूर्व वाकाटकों तथा गुप्तों के बीच किसी न किसी प्रकार का युद्ध अवश्य हुआ था। ठीक है, तो इतनी देर हम पढ़ रहे थे कि गुप्त और वाकाटकों के संबंधों में शत्रुता थी। अब हम पढ़ेंगे कि गुप्तों एवं वाकाटकों के बीच मित्रता कैसे, किस प्रकार से मित्रतापूर्वक संबंध थे। देखिएगा, गुप्तों एवं वाकाटकों के बीच मित्रतापूर्वक संबंध निम्नलिखित थे। इस मत के लिए कोई आधार नहीं है कि चंद्रगुप्त प्रथम ने प्रवरसेन प्रथम के उत्तराधिकारी रुद्रसेन को पराजित किया, जिससे वह सामंत स्थिति में आ गया। महाराज की उपाधि को सामंत सूचक नहीं माना जा सकता। दक्षिण भारत के अनेक स्वतंत्र शासक भी इसे ग्रहण करते हैं, करते थे। प्रसिद्ध चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड को भी महाराज कहा गया है। केवल उत्तर भारत के शासक ही गुप्तकाल से महाराज तथा महाराजाधिराज की उपाधियों में विभेद करने लगे तथा महाराज को सामंत स्थिति का द्योतक माना गया। अल्तेकर का मत है कि प्रवरसेन के उत्तराधिकारी द्वारा महाराज की उपाधि धारण करने के लिए राजनैतिक तथा धार्मिक कारण थे। राजनैतिक दृष्टि से वाकाटक साम्राज्य प्रवरसेन के बाद उसके चार पुत्रों में बंट गया, अतः कोई भी इतना अधिक शक्तिशाली नहीं हुआ कि वह सम्राट की उपाधि ग्रहण करता। धार्मिक दृष्टि से यह उपाधि केवल वही ग्रहण कर सकता था जिसने वाजपेयी यज्ञ का अनुष्ठान किया हो। प्रवरसेन प्रथम ने यह यज्ञ किया था, अतः उसने सम्राट की उपाधि ग्रहण की। इसके विपरीत यह यज्ञ नहीं कर सकने के कारण उसके उत्तराधिकारी इस उपाधि से वंचित रह गए। इस प्रकार मात्र महाराज उपाधि के आधार पर हम उन्हें सामंत शासक सिद्ध नहीं कर सकते। गुप्तों की उत्पत्ति के संबंध में हम इस बात की समीक्षा कर चुके हैं कि कौमुदी महोत्सव ऐतिहासिक रचना नहीं है, ठीक है, अतः इसके आधार पर कोई भी निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता।
समुद्रगुप्त द्वारा उन्मूलित आर्यावर्त का शासक रुद्रदेव रुद्रसेन नहीं है। रुद्रदेव दक्षिणापथ का राजा था, जबकि रुद्रदेव उत्तर भारत का शासक बनाया गया है। यदि सचमुच ही समुद्रगुप्त वाकाटक नरेश को परास्त करता तो इसका उल्लेख बड़े गर्व के साथ प्रयाग प्रशस्ति में किया गया होता। जायसवाल ने समुद्रगुप्त के व्याघ्रहनन प्रकार के सिक्कों पर राजा की उपाधि के आधार पर जो यह दिखाया है कि वह वाकाटकों का सामंत शासक था, तर्कसंगत नहीं है। अल्तेकर का कहना है कि इन सिक्कों पर यह स्थाना स्थानाभाव के कारण, स्थान स्थान के अभाव के कारण महाराजा धीराज जैसी लंबी उपाधि का अंकन नहीं हो सका। प्रयाग प्रशस्ति के व्याघ्रराज का समीकरण वाकाटक सामंत व्याघ्रदेव के साथ स्थापित करना संदिग्ध है। व्याघ्रराज विंध्य पर्वत के दक्षिण भाग का शासक था, जबकि व्याघ्रदेव विंध्य पर्वत के उत्तर में स्थित बघेलखंड में राज्य करता था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समुद्रगुप्त के अभियान से वाकाटकों को कोई हानि नहीं हुई और न ही समुद्रगुप्त ने रुद्रदेव प्रथम को पराजित किया। यह सही है कि प्रवरसेन प्रथम के काल में वाकाटकों का दक्षिणिकों से समुद्रगुप्त की विजय के पूर्व ही ये राज्य अपने को वाकाटकों की अधीनता से मुक्त कर चुके थे। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने गुप्त वाकाटकों के संबंधों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियो में हम आपको इसी प्रकार से और भी महत्वपूर्ण जानकारी देंगे जो एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी होगी। अतः बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।